क्या आपने motichoor के लड्डू बिना jhara, बिना बेसन, बिना Boondi के बनाया है? तो आज हम आपके साथ वही लड्डू शेयर करने जा रहे हैं। तो hi guys, welcome to my channel cook with Hema. तो गाइस, आज हम आपके साथ जो लड्डू शेयर करने जा रहे हैं ये motichoor के हैं और इन लड्डुओं को बनाने के लिए हमने कोई jhara का, कोई बेसन का यूज़ नहीं किया है। बहुत ही आसानी से घर में रखे हुए सिर्फ दो सामान से ही बन जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बिना यहाँ से बिल्कुल मत जाइएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इन लड्डुओं को बनाने के लिए लिया है हमने एक कप चने की दाल। तो हाँ गाइस, ये लड्डू आज हम chana ki dal से बनाने वाले हैं और ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनते हैं। तो ये चने की दाल जो हमने ली है इसको हम धुल करके और चार से पाँच घंटे के लिए इसको भिगो के रख देंगे। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप चार पाँच घंटे के लिए भिगो दीजिए, नहीं ओवरनाइट भी आप इसको भिगो सकते हैं। इन लड्डुओं को बनाने के लिए कोई भी आपको मेजरिंग कप की ज़रूरत नहीं है। आप घर की किसी भी कटोरी या कप को आप मेज़र करने के लिए रख सकते हैं और आप उसी से सारी नाप ले सकते हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए क्योंकि इस वीडियो में हमने लड्डू बनाने के काफ़ी सारे टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर किए हैं। सारे टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करते हुए लड्डू बनाएंगे तो आपकी Recipe बहुत अच्छी बनेगी और बहुत ही रसीले दानेदार आपके लड्डू तैयार होंगे। इस दाल को हमने धुल करके रात भर के लिए भिगो दिया था। आपके पास टाइम कम है तो आप चार पाँच घंटे भी भिगो सकते हैं। और दाल को आप इस तरह से नाखून से दबा के देख लीजिए, अगर दाल आपकी टूट रही है तो आपकी दाल जो है परफेक्ट भीगी हुई है। तो इस दाल के पानी को हमें निकाल देना है। पानी को निकालने के बाद हमको इसे मिक्सी के जार में डाल के ग्राइंड करना है। तो ग्राइंड करते समय आपको एक ख़ास बात का ध्यान रखना है कि हमें इस बैच को दो बार में करना है, एक साथ हम नहीं करेंगे। तो यहाँ पर हमने मिक्सी के जार में दाल डाल दी है और हमने कोई पानी ऐड नहीं किया है और पल्स मोड पर हम इसको चलाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि इसका टेक्सचर एकदम दरदरा सा हुआ है। तो इसको हम चम्मच से या स्पैचुला से चला देते हैं और अब इसमें हम एक से दो टेबल स्पून पानी ऐड करेंगे। पानी हमको यहाँ पे बहुत ही कम ऐड करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो ये देखिए हमने सारी दाल को पीस लिया है और ऐसा कुछ दरदरा सा इसका टेक्सचर आया है। तो दाल को हमको ऐसे ही पीसनी है, कोशिश करनी है कि पानी इसमें कम से कम यूज़ हो और बहुत ज़्यादा फाइन भी नहीं पीसनी है। तो इस चीज़ का आपको इन लड्डुओं को बनाते समय ध्यान रखना है। तो अब इसकी हमें बनानी है पूड़ियाँ। तो पूड़ी बनाने के लिए हमने लिया है एक पॉलीथीन। तो ये इसकी दूसरी टिप्स है कि आप इस तरह से पॉलीथीन पे पानी लगा करके और इसकी पूड़ियाँ बनाएंगे तो बहुत ही आसानी से बन जाएंगी, आपके हाथ में बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगी। तो जितनी पतली आप बनाना चाहें उतनी पतली पूड़ियाँ इस तरह से बन जाएंगी। तो इधर हमने तलने के लिए गैस पे कढ़ाई रख दी है और इसमें हमने डाला है देसी घी। तो क्योंकि गणपति बप्पा के भोग के लिए बना रहे हैं तो देसी घी में बनाइए, आप नहीं है तो आप रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। घी अच्छे से गर्म हो गया है। तो जो पूड़ियाँ हमने बनाई है इन पूड़ियों को हम इसमें डाल देंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे, मीडियम फ्लेम पर इनको हम तल लेंगे। तो बहुत ज़्यादा हमें इनको गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस इसका कलर चेंज हो जाए थोड़ा सा और अंदर से पूड़ियाँ पक जाएँ। तो हमें इतनी ही देर इसको पकाना है। तो आप कह सकते थे कि आप यहाँ पर पकौड़ी भी बना सकते हैं। तो गैस पकौड़ी बना सकते हैं, लेकिन पकौड़ी बनाने में पकौड़ी की जो लेयर होती है वो मोटी होती है, उसको पकाने में काफ़ी टाइम लगता है। तो जो ऊपर की लेयर होती है वो काफ़ी हार्ड हो जाती है और फिर जब हम इसकी Boondi बनाते हैं तो बूंदियाँ हमारी हार्ड हो जाती हैं। तो इसलिए पूड़ियाँ बना करके जब आप बनाएंगे तो आपकी Boondi हार्ड बिल्कुल भी नहीं बनेगी और इसका जो टेस्ट होगा वो एकदम motichoor वाला आएगा।
तो इसी तरीके से हम दूसरे बैच की भी पूड़ियों को बना लेते हैं। तो ये देखिएगा, ये सारी पूड़ियाँ हमारी बन करके तैयार हो गई हैं और इनका कलर बिल्कुल भी डार्क नहीं किया है, हल्की ब्राउन करके ही इनको हमने निकाल लिया है। तो 10 मिनट के लिए इसको हमने पंखे में ठंडा करने के लिए रख दिया था और ये पूड़ियाँ एकदम ठंडी हो गई हैं। तो अब इन पूड़ियों के हम छोटे-छोटे से टुकड़े कर लेंगे, क्योंकि हम इसकी बनाएंगे ज़ीरो साइज़ की Boondi. ज़ीरो साइज़ की Boondi बनाने के लिए ये बहुत ही आसान तरीका है। इस तरीके में आपको jhara की और बेसन की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ती है।
तो पूड़ियों के टुकड़े हमने कर लिए हैं और इधर हमने गैस पे रख दिया है एक पैन। इसमें एक टेबलस्पून मगज़ के बीज यानी खरबूजे के बीज डाल दिए हैं और इसको इसमें हम भून लेंगे। तो ये भुन गए हैं तो इनको हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। तो इन पूड़ियों को हमें मिक्सी के जार में डाल के ग्राइंड करना है। तो इसको हमें मिक्सी के जार में डाल के पल्स मोड पे करना है। जैसे ही मिक्सी को पल्स मोड पे तीन चार बार चलाएंगे कुछ इस तरह का टेक्सचर हमको मिलेगा। देखिए आपको पास से दिखाते हैं, एकदम दानेदार Boondi बनी हुई है। तो ये देखिए हमने सारी Boondi को बना करके तैयार कर लिया है। तो अब हमने गैस पर फिर से सेम पैन रख दिया है और उसमें हम डालेंगे डेढ़ कप चीनी। तो एक कप और आधा कप। तो जिस कटोरी से हमने chana ki dal ली है उसी कप से हम या उसी कटोरी से हम डेढ़ कप चीनी ले लेंगे और जितनी चीनी डाली है उसका आधा हम पानी डाल देंगे। ये laddu बनाने के लिए एकदम परफेक्ट माप है, इससे आपकी चीनी एकदम ना कम होगी और ना ज़्यादा होगी। तो चीनी मेल्ट हो गई है, इसको हम चेक कर लेते हैं। देखिए चाशनी हमारी जो है सब चिपचिपी सी हो गई है, हल्का सा तार बनने लगा है। तो अब हमने यहाँ पे फूड कलर लिया है, जो मार्केट में laddu मिलते हैं उसमें पड़ा होता है, तो वही दो चुटकी फूड कलर पानी में डाल के हमने इसमें डाल दिया है। आप यहाँ पे येलो कलर भी डाल सकते हैं, येलो कलर के भी laddu मिलते हैं, लेकिन जो motichoor के लड्डू होते हैं उनका कलर यही होता है। तो कलर की मात्रा आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, आपको जैसा कलर पसंद है आप वैसा कलर इसमें डाल सकते हैं। तो हमने यहाँ पे गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और ये जो Boondi हमने बना के रखी है ये Boondi हम इसमें डाल देते हैं। तो इस तरीके से पूड़ी बना करके हम इसकी बूंदियाँ बनाते हैं तो ये ज़ीरो साइज़ की Boondi तैयार हो जाती है और एकदम नहीं लगता है कि ये Boondi हमने पूड़ी बना करके बनाई है। बहुत ही बढ़िया से बनती है, jhara की भी इसमें कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है।
तो Boondi डालने के बाद हमने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया था। उसके बाद फिर से ऑन किया तो मीडियम फ्लेम पर इसको हमने दो से तीन मिनट पकाया। तो जैसे ही चाशनी दिखना बंद हो जाए, सारी चाशनी Boondi में एब्जॉर्ब हो जाए, तब तक ही हमें पकाना है। बहुत ज़्यादा ओवर cook कर देंगे तो जो Boondi हमारी है वो हार्ड हो जाएँगी। तो इसको हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं और थोड़ा सा ठंडा हो जाने देते हैं। और जब ये ठंडा हो जाए तब इसमें ये जो हमने खरबूजे के बीज भून के रखे हैं इनको हम डाल देंगे और दोनों चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। अब हाथों को साफ़ करके हमने इसमें लगा लिया है हल्का सा घी और थोड़ा सा मिश्रण ले करके ऐसे हाथ से दबाते हुए हम इसके लड्डू बना लेंगे। तो ये देखिए एकदम बढ़िया सा बाज़ार जैसा motichoor का लड्डू ये बन करके तैयार हो गया है और इसका कलर, इसका टेक्सचर, इसका स्वाद एकदम motichoor जैसा है और आपको ये बहुत ही पसंद आएगा। देखिए हम आपको इसको तोड़ के भी दिखाते हैं। बहुत ही बढ़िया स्वादिष्ट लड्डू बन करके तैयार हुआ है। तो आप इस लड्डू को किसी भी फेस्टिवल पर बना सकते हैं और घर में रखे हुए मात्र दो सामान से बन जाता है। इसमें jhara की और बेसन की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप इस तरीके से दोनों हाथ से भी लड्डू बना सकते हैं। दोनों हाथ से लड्डू बनाने पे बहुत ही जल्दी से बन जाते हैं। तो देखिए हमने सारे लड्डुओं को बना लिया है। बनाने में बहुत ही कम समय लगा है। इसको हमने चांदी के वर्क से और पिस्ता से गार्निश कर दिया है। तो आपके पास जो भी सामान हो आप उससे इसको गार्निश कर सकते हैं। तो देखिए लग रहा है ना आपको एकदम बाज़ार जैसे लड्डू। अब बाज़ार से लड्डू लाने का भी झंझट ख़त्म हो गया है। जब आपका दिल करे आप इसको घर पे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो गाइज़ हमारी Recipe आपको कैसी लगी, अगर थोड़ी सी भी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको हमारी Recipe कैसी लगी। तो देखिए फटाफट कितने सुंदर, कितने टेम्पटिंग ये लड्डू लग रहे हैं। आप कभी भी किसी भी फेस्टिवल पर, किसी भी ओकेशन पर, किसी भोग प्रसाद के लिए आप जब आपका मन करे आप बना सकते हैं। तो अगर हमारी Recipe आपको पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमारी Recipe आपको कैसी लगी। तो गाइज़ मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नई Recipe के साथ में। तब तक के लिए ईट हेल्दी, थिंक हेल्दी।